हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे रिमझिम भाग दो पाठ चौदह Natkhat Chuha के प्रश्न व उत्तर। तो शुरू करते हैं। प्रश्न, दर्जी चूहे की किस बात से डर गया? उत्तर, चूहे ने दर्जी को कहा कि वह रात को अपनी सेना लेकर आएगा और उसके सारे कपड़े कुतर डालेगा। उसकी यह बात सुनकर दर्जी डर गया। प्रश्न, चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? उत्तर, चूहा स्वयं को अच्छा दिखाने के लिए टोपी पहनना चाहता था। प्रश्न, चूहा टोपी पर सितारे क्यों लगवाना चाहता था? उत्तर, चूहे की टोपी सिलने के बाद सादी लग रही थी, वह उसे सुंदर बनाना चाहता था, इसलिए उसमें सितारे लगवाना चाहता था। प्रश्न, दर्जी ने चूहे की टोपी सिलने से क्यों मना कर दिया? उत्तर, दर्जी को लगा होगा कि एक छोटा सा चूहा क्या कपड़े पहनेगा, इसलिए उसने टोपी सिलने से मना कर दिया। प्रश्न, बारिश के मौसम में ऐसा क्या होता है जिससे चूहा अपने बिल में से निकल नहीं पाया होगा? उत्तर, बरसात के कारण सड़कों पर चारों तरफ पानी ही पानी भर गया होगा, इसलिए चूहा अपने घर से नहीं निकल पाया होगा। प्रश्न, क्या तुम्हें भी चूहा नटखट लगा? क्यों? उत्तर, हाँ, चूहा हमें भी नटखट लगा। उसने अपने नटखटपन से राजा, दुकानदार, दर्जी तथा सितारे वाले तक को परेशान कर दिया। प्रश्न, कपड़े वाले ने दर्जी कपड़े वाले ने दर्जी ने सितारे वाले ने चूहे की बात पर ध्यान नहीं दिया, तुम्हें इसका क्या कारण लगता है? उत्तर, कपड़े वाले ने, दर्जी ने तथा सितारे वाले ने चूहे की बात पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि वह छोटा सा जीव था, उन्हें लगा होगा कि यह हमारा क्या बिगाड़ लेगा। प्रश्न, चूहा अपने कामों के लिए बहुत से लोगों के पास गया, इन कानों के लिए तुम किस इन कामों के लिए तुम किसके पास जाओगे? काम और नाम। कपड़ा खरीदने कपड़े बेचने वाले दुकानदार के पास, लकड़ी की कुर्सी बनवाने बढ़ई के पास, किताब पर जिल्द चढ़वाने पुस्तक विक्रेता के पास, बाल कटवाने नाई के पास, मोहल्ले की रखवाली करवाने चौकीदार के पास, मिट्टी के दिए और सुराही खरीदने कुम्हार के पास, माँ की घड़ी ठीक करवाने घड़ी साज के पास।
प्रश्न, खाली जगह भरो। इस कमरे में दो खाली जगह हैं। खिड़की। बुआ समीना के लिए ढेरों डैश लाई है कॉपी। खाली जगह डैश मैदान में फुटबॉल खेल रही थी लड़की। गोविंद तेजी से खाली जगह चढ़ रहा था सीढ़ी। गंदी जगह पर डैश खाली जगह भिनभिनाती रहती हैं मक्खी। उत्तर, इस कमरे में दो खिड़कियां हैं। खिड़की का बहुवचन खिड़कियां आएगा। दो के लिए बुआ समीने समीना के लिए ढेरों कापियां लाई, कॉपी का कापियां बन जाएगा। लड़कियां मैदान में फुटबॉल खेल रही थीं, लड़की से लड़कियां हो गया, ये बहुवचन बन गया। गोविंद तेजी से सीढ़ियां चढ़ रहा था, सीढ़ी का बहुवचन सीढ़ियां। गंदी जगह पर मक्खियां भिनभिनाती रहती हैं, मक्खी का बहुवचन मक्खियां। प्रश्न, तुम बजाज होते तो चूहे को कपड़ा देते या नहीं, क्यों? उत्तर, यदि मैं बजाज होता तो चूहे को कपड़ा दे देता, क्योंकि कपड़ा नहीं देकर मेरा बहुत सारा नुकसान होता है। थोड़ा सा कपड़ा देने में मेरा नुकसान नहीं होता। प्रश्न, चूहा राजा बनकर देखना चाहता था, तुम्हारे विचार से राजा दिन भर क्या क्या करते होंगे? उत्तर, राजा दिन भर प्रजा की देखभाल, सुरक्षा संबंधी बातों पर विचार विमर्श करते होंगे। उन पर पूरी प्रजा की देखभाल और सुरक्षा की जिम्मेदारी होती होगी, अतः वह इन्हीं सभी कामों में उलझे रहते होंगे। प्रश्न, तुम चूहा बनना पसंद करोगे या राजा, क्यों? उत्तर, मैं चूहा बनना पसंद करूंगा। राजा का जीवन बहुत कठिन होता है, उसकी अधिकतर उम्र युद्ध करने में ही बीत जाती है। वह अपने राजमहल तक में सुरक्षित नहीं रहता है, उसके विद्रोही उसे मारने को आतुर रहते हैं, अतः वह कैदी जैसा जीवन जीता है। चूहा एक स्वतंत्र प्राणी है, इसलिए मैं चूहा बनना चाहता हूँ। प्रश्न, दर्जी अपने काम में कैंची, फीते, मशीन, धागे आदि का इस्तेमाल करता है। ये लोग किन चीज़ों की मदद से अपना काम करते हैं? उत्तर, बढ़ई आरी हथौड़ा से करता है काम, रसोइया करछी चिमटा से करता है काम, डॉक्टर स्टेथोस्कोप और दवाइयों से, कुम्हार चाक मिट्टी से, चित्रकार रंग ब्रश से, किसान हल और बैल से। दर्जी शब्द में र की आवाज़ है जिसे ऊपर निशान लगाकर लिखा जाता है। ऐसे ही कुछ और शब्द लिखो। मर्जी, सर्दी, गर्मी, घर, धर्म, कर्म।
बच्चों, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक अवश्य कर दें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।